हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ आप चैनल स्पोर्टिंग क्रिकेट में। मैं आपको क्रिकेट से बड़े खबरें आपको बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब से बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको वीडियो मिल सके। पहले बड़ी खबर करो करें खबर निकल के आ रही टिम सेफर्ट के हवाले से की बड़ी खबर। टिम सेफर्ट टेस्टेड नेगेटिव आने के बाद वो न्यूजीलैंड के लिए रवाना हो गए। और बात की जाए तो आज से बारह तेरह दिन पहले वो टेस्टेड पॉजिटिव आए थे और उनको बारह तेरह दिनों के लिए क्वारंटीन में डाला गया था और अब वो टेस्टेड नेगेटिव पाने के बाद न्यूजीलैंड के लिए रवाना हो जाएगा। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है और ये बहुत ही अच्छी खबर कलकत्ता नाइट राइडर की टीम के लिए निकल के आ रही है। अगर बात की जाए तो टिम सेफर्ट न्यूजीलैंड के बहुत ही बेहतरीन क्रिकेटर है। अगर बात की जाए तो वो टेस्टेड नेगेटिव पाने के बाद वो न्यूजीलैंड के लिए रवाना हो जाएंगे। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही कि वो टेस्टेड नेगेटिव पाए गए। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। और दूसरी बड़ी खबर करो करें कब निकल के आ रही वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के हवाले से की बड़ी खबर। उमेश यादव इंडिया के बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ गेंदबाज उमेश यादव के मुताबिक हमें वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच में केन विलियमसन को किसी भी हाल में यानी उनको बहुत जल्द आउट करना होगा, तभी हम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच में जीत पाएंगे। उनके मुताबिक अगर केन विलियमसन तीस से चालीस ओवर टिकते हैं, पिच पर टिकते हैं, तो वो टीम को जीत पूरी तरह से टीम को जीत दिलाने की पूरी कोशिश करेंगे। उनके मुताबिक हमें चाहिए कि हम आठ से दस ओवरों में उनको आउट करें ताकि हमें उससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि केन विलियमसन को आउट करना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी होगा और उनको हमें किसी भी हाल में दोनों इनिंगों में बहुत जल्द आउट करना होगा, तभी हमें फ़ायदा मिलेगा। ये कहना है उमेश यादव का। और तीसरी बड़ी खबर करो कर कब निकल के आ रही द हंड्रेड के हवाले से की बड़ी खबर। बाईस जुलाई से लेकर बाईस अगस्त के बीच द हंड्रेड खेली जाएगी, उसके लिए थोड़ी सी बुरी खबर निकल के आ सकती है। अभी तक कुछ भी कंफर्मेशन इस पर नहीं आई है, लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ पर ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन अभी भी है और जितने भी ओवरसीज़ खिलाड़ी उसमें खेलने के लिए जा सकते थे वो अगर वहाँ नहीं आ पाए तो ये द हंड्रेड के लिए बहुत ही बुरी खबर होगी, क्योंकि ओवरसीज़ खिलाड़ियों की वजह से एक लीग बहुत ही ज़बरदस्त होती है और अगर ज़बरदस्त कोई लीग होती है तो वो ओवरसीज़ खिलाड़ियों की वजह से ही होती है। अगर द हंड्रेड में ओवरसीज़ खिलाड़ी नहीं खेलते हैं तो ये इंग्लैंड के लिए बहुत ही बुरी खबर आ सकती है। लेकिन फ़िलहाल अभी एक दो महीने का वक्त है, इसलिए इंग्लैंड के अगर ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन तभी तक ख़त्म होते हैं तो इस, इसके बाद ही इंग्लैंड की इंग्लैंड को फ़ायदा मिल सकता है। फ़िलहाल अगर देखा जाए तो वहाँ पर ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन के कारण जो ओवरसीज़ खिलाड़ी है वो नहीं जा सकते हैं। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। और चौथी बड़ी खबर करो करें खबर निकल के आ रही स्टुअर्ट ब्रॉड के हवाले से की बड़ी खबर। इंग्लैंड की बहुत ही बेहतरीन तेज़ गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रॉड के मुताबिक वो इस जो दो टेस्ट मैचों की सीरीज़ इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के खिलाफ दो जून से खेली जाएगी उसमें, और जो इंडिया के खिलाफ पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज़ अगस्त सितंबर में खेली जाएगी उसमें उनके मुताबिक वो पूरी तरह से तैयार और पूरी तरह से वो चाहते हैं कि वो उन सीरीज़ों में, उन दोनों सातों टेस्ट मैचेस में खेलते हुए दिखे। उनके मुताबिक इंग्लैंड की टीम अगर उनको सातों टेस्ट मैच में खेलने का मौका देती है तो वो इंग्लैंड की टीम को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देंगे और इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा उनको भी मिलेगा क्योंकि आने वाले एशियस जो दिसंबर जनवरी में खेली जाएगी, उससे भी बहुत ही ज़्यादा उनको फ़ायदा मिलेगा। वो चाहते हैं कि वो सातों टेस्ट मैच खेले, उससे उनको भी फ़ायदा मिलेगा और इंग्लैंड की टीम को भी फ़ायदा मिलेगा। और उन्होंने ये भी कहा कि जोफ्रा आर्चर जो न्यूजीलैंड के खिलाफ दो टेस्ट मैचों की सीरीज़ में नहीं खेलेंगे, उनके मुताबिक आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और एशेज़ के लिए वो तैयारी उसकी पूरी हो जाएगी और अगर वो पूरी तरह से फिट रहते हैं तभी वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और एशेज़ के लिए पूरी तरह से तैयार रहेंगे, ये कहना है स्टुअर्ट ब्रॉड का। और पांचवी बड़ी खबर करो करे खबर निकल के आ रही न्यूजीलैंड कप्तान केन विलियमसन के हवाले से की बड़ी खबर। केन विलियमसन के मुताबिक हमारे जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मैच इंडिया के खिलाफ 18 जून से खेले जाएगा। उनके मुताबिक ये बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग रहने वाला है क्योंकि इंडियन टीम बहुत ही खतरनाक टीम है और इंग्लैंड में हमारी भी उतना हमारे मतलब हमारे खिलाड़ियों का भी उतना एक्सपीरियंस नहीं है और इंडिया के खिलाड़ियों को भी उतना एक्सपीरियंस नहीं है। उससे हमें बहुत ही ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। उनके मुताबिक अगर देखा जाए तो दो टेस्ट मैचों की सीरीज़ इंग्लैंड के खिलाफ दो जून से शुरू होगी। अगर उसमें हमें अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी हम कर पाए तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच में हम जीत सकते हैं। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग रहने वाला है क्योंकि अगर देखा जाए तो इंडियन टीम भी बहुत ही ज़बरदस्त इंग्लैंड में खेलती है और हमें हमें उतना एक्सपीरियंस नहीं है और हम वो दो टेस्ट मैचों की सीरीज़ जो इंग्लैंड के खिलाफ खेली जाएगी, उसमें अगर हम अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर पाते हैं तो हम इंडियन टीम को बहुत ही ज़्यादा टक्कर देंगे, कहना है केन विलियमसन का। और ज़्यादा जानकारी के लिए चैनल सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको वीडियो मिल सके। Thank you.